और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज मार्गशीर्ष कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि और मंगलवार का दिन है। चतुर्थी तिथि आज रात 12:55 तक रहेगी, उसके बाद पंचमी तिथि लग जाएगी। आज संकष्टी श्री गणेश चतुर्थी व्रत है। साथ ही आज मंगलवार का दिन भी है और जब चतुर्थी मंगलवार के दिन पड़ती है तो यह अंगारकी चतुर्थी कहलाती है। याद दिला दूं कि भगवान गणेश सभी देवताओं में प्रथम पूज्य एवं विघ्न विनाशक हैं। भगवान गणेश को बुद्धि, समृद्धि और सौभाग्य के देवता के रूप में पूजा जाता है। गणेश जी की उपासना शीघ्र फलदायी मानी जाती है। इस दिन व्रत रखने वालों की समस्त इच्छाएं पूर्ण होती हैं। व्यक्ति को मानसिक और शारीरिक कष्टों से छुटकारा मिलता है। साथ ही सबसे बड़ी बात यह है कि अंगारकी चतुर्थी का व्रत कर्ज से छुटकारा पाने के लिए बड़ा ही कारगर माना गया है। और फिर चाहे किसी भी तरह का कर्ज हो, मकान से जुड़ा कर्ज, बिजनेस से जुड़ा कर्ज या फिर पर्सनल लोन, याद दिला दूं कि आज मंगलवार के दिन चतुर्थी का ये संयोग अत्यंत शुभ एवं सिद्धि प्रदान करने वाला माना जाता है। कहते हैं इस दिन भगवान गणेश के निमित्त व्रत कर विधिवत पूजन करने से पूरे साल भर चतुर्थियों के व्रत के समान पुण्य फल मिलता है। लिहाजा जो व्यक्ति पूरे साल चतुर्थी का व्रत नहीं रख सकता या नहीं रख सका, उसे आज इस संयोग का फायदा जरूर उठाना चाहिए। इससे आपके जीवन में कभी कोई विघ्न या कोई बाधा नहीं आएगी। याद दिला दूं कि इस व्रत का पारण चंद्रोदय होने पर किया जाता है और आज चंद्रोदय का समय है रात 8:11 पर। तो ये थी चर्चा अंगारकी चतुर्थी के बारे में। और अब बात करते हैं आज पड़ने वाले योग और नक्षत्र की। आज पूरा दिन पूरी रात पार करके कल सुबह 7:31 तक शुभ योग रहेगा। शुभ योग में किए गए कार्यों से शुभ फलों की प्राप्ति होती है, साथ ही प्रसिद्धि की भी प्राप्ति होती है। साथ ही आज दोपहर 1:44 तक आर्द्रा नक्षत्र रहेगा, उसके बाद पुनर्वसु नक्षत्र लग जाएगा। 27 नक्षत्रों की श्रेणी में आर्द्रा को छठा नक्षत्र माना जाता है। आर्द्रा का अर्थ होता है नमी। आर्द्रा नक्षत्र का संबंध शीशम के पेड़ से बताया गया है। लिहाजा जिन लोगों का जन्म आर्द्रा नक्षत्र में हुआ हो उन लोगों को आज आर्द्रा नक्षत्र के दौरान शीशम के पेड़ को नमस्कार करना चाहिए। अगर पुनर्वसु नक्षत्र की बात करें तो आकाशमंडल में स्थित 27 नक्षत्रों में से पुनर्वसु को सातवां नक्षत्र माना जाता है। पुनर्वसु का अर्थ है पुनः सौभाग्यशाली होना। बाणों से भरे हुए एक तरकश को इसका प्रतीक चिन्ह माना जाता है और पेड़ पौधों में इसका संबंध बांस से बताया गया है। लिहाजा जिन लोगों का जन्म पुनर्वसु नक्षत्र में हुआ हो उन लोगों को जीवन में लाभ सुनिश्चित करने के लिए आज बांस के पौधे या उससे बनी किसी अन्य चीज को नमस्कार जरूर करना चाहिए। तो ये थी चर्चा शुभ योग, आर्द्रा नक्षत्र और पुनर्वसु नक्षत्र की। और अब बात करते हैं आज अंगारकी चतुर्थी को किए जाने वाले विशेष उपायों की।
अगर आप अपने जीवन में आत्मविश्वास हमेशा बनाए रखना चाहते हैं तो उसके लिए आज के दिन सुबह के समय स्नान आदि के बाद श्री गणेश जी की विधि विधान से पूजा करें और गणेश जी को लाल सिंदूर से तिलक लगाएं। साथ ही भगवान को गुड़ और घी का भोग लगाएं। आज के दिन ऐसा करने से आपके जीवन में आत्मविश्वास हमेशा बरकरार रहेगा। अगर आप अपने दाम्पत्य जीवन को सुखी बनाए रखना चाहते हैं तो उसके लिए आज एक थाली या केले का पत्ता लीजिए और उस थाली या पत्ते पर रोली से एक त्रिकोण का निशान बनाइए। अब उस त्रिकोण निशान के आगे एक दीपक जलाइए, उसके बीच में 900 ग्राम मसूर की दाल और 7 खड़ी यानी साबुत लाल मिर्च रखें। उसके बाद 108 बार ये मंत्र पढ़ें, अग्नि सखस्य बोधिनः, अग्नि सखस्य बोधिनः। इस ऋचा को पढ़ने के बाद, यह अथर्ववेद की ऋचा है, अग्नि सखस्य बोधिनः मंत्र जाप के बाद, ऋचा के जाप के बाद सारी सामग्री को नदी में प्रवाहित कर दे। आज के दिन ऐसा करने से आपका दाम्पत्य जीवन सुखी बना रहेगा, जीवन दाम्पत्य संबंधों की ऊष्मा बरकरार रहेगी। अगर आप किसी काम को करने की बार बार कोशिश करते हैं लेकिन फिर भी उस काम में आपको असफलता ही मिलती है, तो सफलता पाने के लिए आज स्नान आदि से निवृत्त होकर सबसे पहले श्री गणेश भगवान के चरणों को छूकर प्रणाम करें और भगवान के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। फिर गणेश भगवान के मंत्र का 11 बार जप करें, श्री गणेशाय नमः। बिल्कुल सिंपल, श्री गणेशाय नमः मंत्र जप पूरा होने के बाद भगवान को लाल पुष्प अर्पित करें। आज के दिन ऐसा करने से आपके सभी काम जल्द ही पूरे होंगे और हर काम में आपको निश्चित रूप से सफलता भी मिलेगी। अगर किसी भी काम में आपका मन नहीं लगता, जिसके चलते बिजनेस में भी आपको नुकसान उठाना पड़ रहा है और आपको कर्ज लेने की नौबत आ गई है, तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए आज एक केले का पत्ता लीजिए और उस पर जैसा अभी थोड़ी देर पहले बताया ठीक वैसा ही त्रिकोण बना लें और उस त्रिकोण के आगे नीम की 27 पत्तियां रख लें। याद रहे, डालियां नहीं रखनी है, सिर्फ नीम की 27 पत्तियां रखनी है। पत्तियों के साथ ही केले के पत्ते के आगे दीपक भी जलाइए और दीपक जलाने के बाद 108 बार ये मंत्र पढ़िए। मंत्र है अग्नि सख्यम वृणीमहे। ये भी अथर्ववेद की ही ऋचा है, अग्नि सख्यम वृणीमहे। आज ये उपाय करने से आपका काम में मन लगने लगेगा और आपके बिजनेस की स्थिति में सुधार आएगा। अगर आपको धन संबंधी कोई समस्या है या आप अधिक मेहनत भी करते हैं लेकिन मेहनत के बावजूद आपको इतना धन नहीं मिलता कि आप आर्थिक रूप से मजबूत हो सकें, तो आज स्नान करने के बाद गणेश जी के मंदिर में दूर्वा की 11 गांठें अर्पित करें। साथ ही भगवान को मोदक का भोग लगाएं। आज के दिन ऐसा करने से आपकी धन संबंधी समस्याएं जल्द ही समाप्त होंगी और आपके धन में बढ़ोतरी भी होगी।
अगर आपको लगता है कि आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा का भंडार है और आप चाहते हैं कि आपके घर से सारी नकारात्मक ऊर्जा बाहर निकल जाए और सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश हो, तो उसके लिए आज दूर्वा से बने गणेश जी को अपने मंदिर में स्थापित करें। उसके बाद उन्हें शमी के पत्ते अर्पित करें। आज ये उपाय करने से आपके घर से नकारात्मक ऊर्जा दूर होगी और सकारात्मक ऊर्जा का भंडार एकत्र हो जाएगा। अगर आप कर्ज से मुक्ति पाना चाहते हैं तो आज भगवान गणेश के मंदिर में जाकर उनकी प्रतिमा के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं और उनके मंत्र का 108 बार जप करें। गंग गणपतये नमः, गंग गणपतये नमः। मंत्र जाप के बाद कपूर की आरती करें। आज के दिन ऐसा करने से आप जल्द ही कर्ज से की समस्याओं से मुक्ति पा सकते हैं। अगर आपके घर में हमेशा कलह रहती है जिसके कारण आपके परिवार की सुख शांति कहीं चली गई है, तो फिर से अपने परिवार की सुख शांति बनाए रखने के लिए आज कच्चा नारियल गणेश जी को चढ़ाएं, साथ में गुड़ के लड्डू का भगवान को भोग लगाएं। आज के दिन ऐसा करने से आपके घर में कलह समाप्त होगी और आपके परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। अगर नौकरी में अपने सहयोगियों का साथ बनाए रखना चाहते हैं तो आज अपने घर की साफ सफाई करने के बाद अपने घर के मंदिर में गणपति जी की सफेद रंग की प्रतिमा स्थापित करें, साथ ही उसकी नियमित रूप से पूजा पाठ करें। आज के दिन ऐसा करने से ऑफिस में सहयोगियों के साथ आपके रिश्ते बेहतर बनेंगे। अगर आप अपनी ऊर्जा को कायम रखना चाहते हैं और अपने सभी काम जल्द से जल्द पूरा करना चाहते हैं तो आज गणपति को केले की माला बनाकर चढ़ाएं, साथ ही लाल रंग के पुष्प भगवान को अर्पित करें। आज के दिन ये उपाय करने से आपकी ऊर्जा कायम रहेगी, आपके सभी काम जल्द से जल्द पूरे होंगे। अगर आप अपने आसपास पॉजिटिविटी बनाए रखना चाहते हैं तो आज कच्चे सूत का धागा लेकर उसमें 7 गांठ लगाकर भगवान गणेश को चढ़ाएं, साथ ही 11 बार इस मंत्र को पढ़ें, ओम विघ्नेश्वराय नमः, ओम विघ्नेश्वराय नमः। मंत्र जाप के बाद उस धागे को अपने पर्स में रख लें। आज के दिन ऐसा करने से आपकी सारी विघ्न बाधाएं समाप्त हो जाएंगी, निगेटिविटी खत्म होगी, आपके आसपास पॉजिटिविटी बनी रहेगी। अगर आप अपने बच्चे को हमेशा खुश देखना चाहते हैं तो आज अपने हाथ से 11 मूंग की दाल के लड्डू या बर्फी बनाकर गणेश जी को भोग लगाएं। अगर आप स्वयं न बना सकें तो बाजार से खरीद कर भी ला सकते हैं। साथ ही संकट नाशक गणेश स्तोत्र का जाप करें। आज के दिन ऐसा करने से आपके बच्चे हमेशा खुश रहेंगे और आपके चेहरे पर भी खुशी बनी रहेगी। तो ये सारी चर्चा थी आज अंगारकी श्री गणेश चतुर्थी के दौरान किए जाने वाले उपायों की। उम्मीद है कि आप इन उपायों को अपनाकर लाभ जरूर उठाएंगे। आपको एक बात सूचित कर दूं, कि देखो, तंत्र में एक दाम मार्ग है, दक्षिण मार्ग है, एक वाम मार्ग है। तो वाम मार्ग में अंगारकी गणेश चतुर्थी, इसका बड़ा महत्व वाम मार्ग में श्री हेरंब की साधना पर है। देखिए, गणेश जी का एक नाम हेरंब भी है।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।